हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास फर्स्ट हिंदी का चैप्टर नाइन, बंदर और गिलहरी। एक बंदर पेड़ पर बैठा था। बंदर की पूंछ बहुत लंबी थी। ये देखिए, ये बंदर जो है ये पेड़ पर बैठा हुआ है और इसकी पूंछ देखिए ज़रा, ये कितनी ज़्यादा लंबी है। इतनी लंबी थी कि ज़मीन तक लटक रही थी। उसकी पूंछ बहुत लंबी थी और बिल्कुल ज़मीन तक लटक रही थी। एक गिलहरी ज़मीन पर उछल कूद कर रही थी और ये देखिए, गिलहरी उछल कूद कर रही थी ज़मीन पर। अचानक उसे पूंछ दिखाई दी। उसने सोचा, यह झूला कहाँ से आ गया, थोड़ी देर पहले तो नहीं था। फिर जो गिलहरी उछल कूद कर रही थी ज़मीन पर, उसे लगा ये झूला कहाँ से आ गया, पहले तो नहीं था। वह पूंछ पर चढ़कर झूलने लगी। बंदर को गुदगुदी हुई। उसने नीचे देखा। वो हंसकर बोला, बहन गिलहरी, यह क्या कर रही हो? फिर जो है गिलहरी वो बंदर की पूंछ पे चढ़ गई थी। अब जैसे ही वो चढ़ी तो बंदर को गुदगुदी होने लगी। तो उसने देखा कि ये क्या कर रहा है, कौन कर रहा है। तो उसने कहा गिलहरी से कि बहन गिलहरी, तुम ये क्या कर रही हो, मुझे गुदगुदी हो रही है। गिलहरी चौंकी, बंदर भैया यह तुम हो, मैं तो तुम्हारी पूंछ को झूला समझकर झूल रही थी, बड़ा मज़ा आ रहा था। तो उसने कहा गिलहरी ने कि मुझे लगा ये झूला है और मैं झूलने लगी और मुझे मज़ा आ रहा था। और गिलहरी हंसती हुई पेड़ की डाली पर चढ़ गई और फिर गिलहरी हंसी और पेड़ की डाली के ऊपर वो चढ़ गई। अब गप्पे। बंदर की पूंछ लंबी थी, इतनी लंबी थी, इतनी लंबी जैसे सड़क। चूहे की मूंछ इतनी घनी थी, इतनी घनी थी, इतनी घनी थी जैसे, जैसे क्या, जैसे क्या कह सकते हैं हम लोग, जैसे घनी झाड़ी। तो जैसे कोई झाड़ी घनी हो, इतनी घनी थी चूहे की मूछें। भालू इतना मोटा था, इतना मोटा था, इतना मोटा था जैसे गुब्बारा। गुब्बारा बहुत मोटा होता है ना। ऊँट इतना ऊंचा था, इतना ऊंचा था, इतना ऊंचा था जैसे कि कोई हो इमारत। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, चुईया इतनी छोटी थी जैसे हो कोई कण, कोई छोटा सा कंकड़ तिनका। कुत्ते की पूंछ इतनी टेढ़ी थी, इतनी टेढ़ी थी जैसे कि हो कोई जलेबी। कोयल की आवाज़ इतनी मीठी थी जैसे चीनी। तो कोयल की आवाज़ इतनी मीठी थी जैसे कि चीनी। ये हो गया हमारा। अब देखते हैं आगे का क्वेश्चन। गुदगुदी। कहानी में बंदर को गुदगुदी हुई। अपने दोस्त को गुदगुदी करो। पेट पर, पीठ पर, गर्दन पर, हथेली पर, तलवे पर क्या हुआ? अब गुदगुदी, अब खुद को गुदगुदी करके देखो अब क्या हुआ। तो कहानी में जो है वो बंदर को गुदगुदी हुई थी। अगर आप अपने दोस्त को गुदगुदी करेंगे तो उसको बहुत ज़ोर से गुदगुदी लगेगी। आप खुद को करेंगे ना तो आपको नहीं लगती है। ऐसे ही होता है।
अब देखिए, गिलहरी ने बंदर की पूंछ से झूला झूला, तुम्हें इन चीज़ों से, तुम इन चीज़ों से क्या क्या करोगी? करके दिखाओ। तो रुमाल से आप क्या क्या कर सकते हैं? रुमाल से हम लोग अपनी नाक पूछ सकते हैं और रुमाल बाँध करके हम लोग आँख मिचोली खेल सकते हैं। पेंसिल से हम लिख सकते हैं, लेटर लिख सकते हैं और हम अपना एग्ज़ाम भी लिख सकते हैं। फुटा मतलब जो स्केल होता है उससे हम जो है कोई चीज़ को नाप सकते हैं, है ना। फुटे से क्या करते हैं हम चीज़ों को नाप सकते हैं कि कौन सी चीज़ कितनी लंबी है और हम अपने पेपर पे लाइन भी खींच सकते हैं। अब ये है, देखिए आगे, तुम तो कितनी सारी चीज़ें खाते हो जैसे दूध और जो भात का मतलब होता है चावल और संतरा, केला, उसके अलावा क्या क्या खाते हो? तो आप बहुत सारी चीज़ें खाते होंगे, दाल, रोटी, सब्जी, पिज़्ज़ा, बर्गर, फल इत्यादि, है ना, ये सारी चीज़ें। गिलहरी क्या क्या खाती है? गिलहरी मूंगफली खाती है, रोटी भी खाती है, वो सब्जी भी खाती है, अनाज के दाने भी वो खाती है और छोटे छोटे फल भी वो खाती है। बंदर बंदर भी बहुत कुछ हाथ खाता है, जैसे कि केला, रोटी, आम, अंगूर, चावल, ये सब चीज़ें बंदर खाता है। अब जानवरों में कौन-कौन उछल कूद करता होगा, इनमें से कौन-कौन उछल कूद करते होंगे जानवरों में से? तो देखिए, गिलहरी उछल कूद करने वाली कौन-कौन है? गिलहरी है, कुत्ता है, चूहा, बिल्ली, खरगोश। तो गिलहरी, कुत्ता, चूहा, बिल्ली, खरगोश, ये सब उछल कूद करते हैं। और कौन उछल कूद नहीं करता? गाय, शेर, गधा, हाथी, ऊँट। कौन कौन उछल कूद नहीं करते हैं? गाय, शेर, गधा, हाथी और ऊँट, ये जो है ये सब उछल कूद नहीं करते। तो ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया। Thank you.